दोस्तों अम्दावादी अज्जू आज किसना नेचर पार्क आया है जहां सब को मिलती हैं खुस यहां सब के चेहरों पे होती है स्माइल क्यूंकि इस नेचर पार्क में बहुत बड़ी ओपन आइवेरी बनाई गई है और इस ओपन आइवेरी के अंदर विदेश के बड़े बड़े मकाउज और काकाटू और छोटे बड़्स रखे गए जिनको आप परस्नली टच कर सकते हैं एंट्री फिस 80 रुपीस बच्चों के लिए बड़ों के लिए 100 रुपीस विकेंड में ये डवल प्राइस हो जाती है अभी देखिए कुछ लोग जो है यहां पर खेल र काटू ब्रीड है तो दोस्तों एससे ही बहुत सारे बड़्स यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेंगे जिनको आप परस्नली टच कर सकते हैं हर सेक्षन में जाने के लिए कुछ अलग अलग चार्जिस है कोवन एंट्री फिस मैंने आपको बताई अगर बड़ के साथ आप फोटो वगरा खिचवाना चाते तो कुछ तकरीबन 250 या 200 रुपीस चार्जिस है वहाँ पर आपको फोटो भी दिये जाएंगे फोटो भी खिचवाये जा सकते हैं और अगर आप इगवाना का सेक्षन में फोटो खिचवाते तो 100 रुपीस है यह अफ्रीकन ग्रे दे यहां पर आती हैं खास करके वीकेंड के प्राइस इसलिए ज्यादा होते कि वीकेंड में इंटरेक्शन और काफी इवेंट्स यहां पर करवाये जाते हैं नेचर पार्क का एड्रस में डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा सूरत एरपोर्ट से बहुत नजदी के अब आप इफरी का उल्क महद्वीब की आपको बर्ड यहां पर एक्जोटिक बर्ड देखने को मिलेंगे यहां पर 4-5 बड लेकर दोस्तों साथ आज लाख रुपए तक के मकाउज यहां पर हैं यह सकर्लेट मकाऊ है दूस्तों बहुत ही लंबा आप देख सकते कितना बड़ा है य और ये है Blue and Gold Macau पीछे जो आप देख रहे हैं तो अभी जो आप देख रहे हैं यह है यहां के Honor और इनका इंटर्विवी भी हमने किया है लेकिन वो वीडियो हम Pet Guru चेनल पर दोस्तों डालेंगे जो हमारी Pets से Dedicated चेनल है जहां आपको ऐसे ही बर्ड के ब्रीडर और सेलर रोज रोज मिलते रहते हैं तो वो एपिजोड हम उस पे डालेंगे लेकिन ये Krishna Nature Park का हम डाल रहे हैं यहां का स्टाफ बड़ा ही दोस्तों सपोर्टिव है और यहां के जो ओनर थे वो भी बड़े ही सपोर्टिव थे मज़ा आगया उनसे मिलकर और यह देखी यहां का स्टाफ बिलकुल ही दोस्तों मैं कहूंगा कि कॉपरेटिव बिलकुल कॉपरेटिव था और कोई किसी तरह की दिक्कत नहीं तो यहां पर जरूर आईए दोस्तों आप भी एक बर्ड लवर बन जाएंगे और अगर बर्ड लवर बनने के बाद आपको कुछ भी रिक्वायर्मेंट रहती है ठीक है तो आप हमारी पेटगूरू चैनल देख सकते हैं उस पर बहुत सारे ब्रीडर है अभी आप इगवाना देख रहे हैं दोस्तों ये पाई जाती है सिंगापूर शाइड में ठीक है इंडोनेसिय साइड में और वहाँ पे ये पानी में समुंदर में रहती है लेकिन इसको आप घर पे रख सकते हैं सिर्फ दूप देनी होती है और खाने में ये वेजिटेबल साकाहारी होते हैं यहाँ पर अलग-अलग स्पेरों के अलग-अलग बाड़े बनाएगे और बहुत सारी अलग-अलग देश से चिडिया है यहाँ रखी गई है कुछ जानवर आपको नीचे भी घुमते होए नजर आ जाएंगे टर्की है, डक है, गीज है, गूज है ठीक है, फिंचिस देख रहे हैं अभी आप ठीक है, यह अलग-अलग किसम की फिंचिस हैं जो अस्ट्रेलिया महादुएप में पाई जाती है यह आफरीका का छोटा सा पंची लवबर देख रहे हैं तो केसा लग रहा है दोस्तों एपिसोड अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और सेर करिए यह देखे, स्टाफ के जो इनसान हैं उनको मैंने कहा कि एक आप स्लो मोसन में वीडियो दीजिए तो उन्होंने अच्छे से हमें कॉपरेटिव होके एक वीडियो भी दिया अब आपको पूरा नेचर पाक दिखा रहा हो बहुत बड़ा है और बहुत ही खूब सूरत है नेचर की फीलिंग आपको आ जाएगी यहाँ पर चेर्स वगेरा भी है तो आप ठक जाते हैं बेटने की व्यवसाबी और आपके आसपास बस पंची गूमते रहेंगे इनको आप अपने हाथ से दाना वगेरा भी दोस्तो खिला सकते हैं अब आप एकलेक्टस बड़ देख रहे हैं यह एक फीमेल है आप काकाटू देख लेते हैं दोस्तो इसको सलफर क्रेश्टेड काकाटू केते ग्रेटर सलफर क्रेश्टेड काकाटू ठीक है बहुत ही खूबसूरत दोस्तो इन सबको आप कहां छूपाएंगे सोचिये ये इतने महंगे बर्ड है या ना तो इनसान घर पे ला सकता है जो बहुत पेसे वाले होते हैं वो ला भी सकते हैं ठीक है लेकिन ऐसी फिलिंग इतने सस्ते दर में आप यहां पर एंजोई कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों उमीद करता हूँ आपको एपिसोड अच्छा लगा होगा अच्छा लगए तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक और सेर्ज जरूर करिएगा